aaj ke es video mein ham log सरकार द्वारा चालू किए गए एक योजना, जिसे कि Ayushman Bharat के नाम से जाना जाता है, इसके बारे में जानने वाले हैं। Ayushman bharat yojna kya hain, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और साथ ही इस योजना का लाभ किन-किन लोगों को मिलेगा, ये भी जानने वाले हैं। दोस्तों, एक तरफ जहां भारत वैश्विक रूप से आगे बढ़ रहा है, तो वहीं हमारे देश में एक ऐसा तबका भी है जो आर्थिक रूप से पिछड़ा है, जो जीवन यापन करने के लिए धन तो कमा लेता है, मगर जब इलाज की बात आती है तो महंगे हॉस्पिटल में इलाज करना उन लोगों के लिए संभव नहीं हो पाता है। तो ऐसे में लोगों के लिए सरकार की ये योजना काफ़ी लाभदायक है। इस योजना को प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से भी जाना जाता है, जिसके अंतर्गत आयुष्मान कार्ड बनाने पर पात्रों को किसी भी सरकारी और प्राइवेट अस्पताल में पाँच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज मिलता है। मगर आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि आप जिस हॉस्पिटल में इलाज करवा रहे हैं वो हॉस्पिटल Ayushman bharat yojna से जुड़ा है या नहीं। इसके लिए आपको हॉस्पिटल के कर्मचारियों से ये पता करना होगा और अगर वे हॉस्पिटल आयुष्मान योजना से जुड़ा है तो आपको वहाँ पाँच लाख रुपये तक का इलाज मुफ्त में मिलेगा। सरकारी आंकड़ों के अनुसार अब तक 18 करोड़ से अधिक लोगों ने इस कार्ड को बनवा लिया है। केंद्र सरकार का लक्ष्य इस योजना का लाभ 50 करोड़ लोगों तक पहुंचाना है। Ayushman bharat yojna का शुभारंभ नरेंद्र मोदी सरकार ने वर्ष 2018 में किया था। सरकार का दावा है कि यह योजना दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना है। अगर आप भी Ayushman bharat yojna का लाभ उठाना चाहते हैं तो इसके लिए आप भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये कार्ड या इस योजना का लाभ हर व्यक्ति नहीं उठा सकता है। इस कार्ड को बनवाने के लिए कुछ योग्यताओं को रखा गया है। केंद्र सरकार ने आयुष्मान कार्ड के लिए पात्रता निर्धारित की हुई है। आयुष्मान कार्ड उन्हीं लोगों का बनता है जो आर्थिक रूप से कमजोर है, खासकर वे मजदूर, किसान, छोटे कामगार जैसे नाई, माली, धोबी, दर्जी, मोची और अन्य मेहनतकश मजदूर हैं। इसके अलावा जो लोग कच्चे मकान में रहते हैं, जिनकी फैमिली में कोई कमाने वाला नहीं है, जिस परिवार का मुखिया विकलांग है, ऐसी तमाम कैटेगरी बनाई गई है। सबसे खास बात यह है कि ऐसे लोगों का नाम वर्ष 2011 की जनगणना लिस्ट में भी दर्ज है। और अगर आपको यह चेक करना है कि आपका नाम इस लिस्ट में है या नहीं, यानी कि Ayushman bharat yojna का कार्ड बनवाने के लिए इसका लिस्ट निकलता है और अगर इस लिस्ट में आपका नाम है या नहीं ये आपको जानना है, तो इसके लिए आप टोल फ्री नंबर चौदह ट्रिपल फाइव में कॉल करके इसकी जानकारी ले सकते हैं। और एक बार अगर आपका लिस्ट में नाम आ चुका है तो आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट वगैरह लगा करके डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आप अपने नज़दीकी साइबर कैफ़े या फिर जो भी नज़दीकी ऑनलाइन ऑपरेटर है जो कि ऑनलाइन फॉर्म फिलअप का वर्क करते हैं, वहाँ से आप जा कर के डायरेक्टली इस कार्ड को बनवा सकते हैं।